नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज सत्ताईस दिसंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है, छोटी काशी मंडी पीएम मोदी ने हिमाचल को दी ग्यारह हज़ार करोड़ की सौगात। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि देश में एक विचारधारा विलंब की है और दूसरी विकास की। विलंब की विचारधारा वालों ने पहाड़, पहाड़ों पर रहने वालों की कभी परवाह नहीं की। विलंब की विचारधारा वालों ने हिमाचल के लोगों को अटल टनल के लिए दशकों तक इंतजार करवाया। विलंब की विचारधारा वालों के कारण ही रेणुका बांध परियोजना में तीन दशक जो है लग गया। अगली न्यूज़ आपके सामने हमीरपुर से कि एसएचओ से विजिलेंस थाना में लंबी पूछताछ, कहा घूस के आरोप में निराधार, मेरे पास कोई पैसे नहीं। तो 21 दिसंबर को विजिलेंस ने एसएचओ नीरज राणा के खिलाफ रिश्वत के आरोप में मामला दर्ज किया था। दुधारू पशुओं को मंडी से पठानकोट ले जा रहे एक व्यक्ति से आरोपी ने पच्चीस हज़ार रुपये रिश्वत मांगी थी। नदौन के लेबर चौक पर एसएचओ रिश्वत की रकम ले रहा था तो विजिलेंस ने उसे गिरफ्तार करने का प्रयास किया, लेकिन वह विजिलेंस टीम पर गाड़ी चढ़ाने का प्रयास करते हुए मौके से जो है फरार हो गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, उच्च शिक्षा निदेशालय स्कूल और कॉलेजों में छात्र हिंसा पर अब प्रिंसिपल होंगे जिम्मेदार। तो उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा की ओर से सोमवार को स्कूल और कॉलेज प्रिंसिपलों सहित जिला उपनिदेशकों को पत्र जारी किया गया है। इसमें स्पष्ट किया है कि अगर हिंसक गतिविधियां यूं ही जारी रही तो प्रिंसिपलों के खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी। अगली न्यूज़ आपके सामने हिमाचल से कि हामटा जलोड़ी दर्रा में देर रात तक चलाया जा रहा चलता रहा बचाव अभियान, 400 सैलानी निकाले। तो हामटा और जलोड़ी दर्रा में करीब छः घंटे तक जो है छः घंटे चले बचाव अभियान में दोनों जगह से 400 से अधिक सैलानियों को निकाला गया। इसके लिए प्रशासन ने पुलिस, होटलियरों, टैक्सी यूनियन, अग्निशमन विभाग के साथ साथ जो है स्थानीय लोगों की मदद ली। अगली न्यूज़ आपके सामने शिमला से कि स्कूलों में परीक्षाओं का दौर खत्म, इकतीस दिसंबर को निकलेगा परिणाम। तो असेसमेंट परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर वार्षिक ग्रेडिंग तैयार की जाएगी। इकतीस दिसंबर को इन स्कूलों में परिणाम जो है घोषित होंगे। अगली न्यूज़ आपके सामने, गगरेट में स्कूटी सवार दो युवकों से पकड़ी एक किलो चार सौ बारह ग्राम चरस, एक आरोपी पंजाब से। तो गगरेट पुलिस की टीम ने स्कूटी सवार दो युवकों को चरस की बड़ी खेप के साथ दबोचा है।
अगली न्यूज़ आपके सामने, चंबा में कांग्रेस का प्रदर्शन, सरकार के चार साल पूरे होने पर जिला मुख्यालय पर लगाए नारे। तो भाजपा सरकार के चार वर्ष का कार्यकाल पूरा होने पर कांग्रेस ने पार्टी ने जो है जिला मुख्यालय चंबा में सोमवार को धरना प्रदर्शन किया। अगली न्यूज़ आपके सामने, आस्था की राह में गंदगी के कांटे विश्वविख्यात इस स्थल पर या परेशानी झेल रहे हैं सैलानी। तो पंचरुखी से न्यूज़ है कि विश्वविख्यात बेजोड़ वास्तुशिल्प के प्रतीक माँ आशापुरी मंदिर में देश विदेश के पर्यटकों व श्रद्धालुओं का आवागमन होता है, लेकिन इस मंदिर को जाने वाली सीढ़ियों में गंदगी का आलम ग्रहण लगता है। अगली न्यूज़ आपके सामने, मोदी इन मंडी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली को उमड़ा जन सैलाब, छोटा पड़ गया पैडल मैदान। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंडी रैली में भीड़ के सारे रिकॉर्ड जो है टूट गए। मोदी रैली में पूरे प्रदेश से इतनी भीड़ उमड़ी कि पडल मैदान ही छोटा पड़ गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, जनरल स्टोर में लगी आग, हजारों का नुकसान। तो हिमाचल प्रदेश की शिमला की राजधानी शिमला में जो है सोमवार सुबह एक जनरल स्टोर में आग लगने का मामला सामने आया। घटना से, घटना में जो है स्टोर मालिक को हजारों का नुकसान हुआ है। आज सुबह शिमला के लोअर टुट्टू में एक जनरल स्टोर में अचानक आग लगी। आग लगने से स्टोर में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, बीजेपी के चार वर्ष पूरे होने पर कांग्रेस ने मनाया काला दिवस, राज्यपाल को भेजा ज्ञापन। तो प्रदेश में भाजपा सरकार के चार वर्ष पूरे होने पर कांग्रेस पार्टी ने आज काला दिवस जो है मनाया। जिला कांग्रेस कमेटी ने सरकार के कुशासन को लेकर अतिरिक्त उपायुक्तों के माध्यम से राज्यपाल को जो है ज्ञापन भेजा। अगली न्यूज़ आपके सामने लाइव, छोटी काशी में पीएम पीएम ने याद किया सेपू बड़ी कचौरी और बदाना का टेस्ट। तो दोस्तों ये थी आज सत्ताईस दिसंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।